नमस्कार केंद्रिय मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी श्री नितिन गड़करी जी गुजरात के मुख्यमंत्री श्री विजय जी आटो इंडस्ट्री से जुड़े सभी स्टेक्षोल्डर्स सभी OEM Association, मेटल और स्क्रेपिंग इंडस्ट्री के सभी मेंबर्स देवियों और सज्जनों पच्चतरवे स्वतंत्रता दिवस से पहले आज का ये कारकम आत्मों निर्भर भारत के बड़े लक्षों को सिद्ध करने की दिशा में एक और एहम कदम है आज़ देश National Automobile Scrapage Policy लॉंज कर रहा है ये पॉलिसी नए भारत की मोबिलिटी को ओटो सेक्टर को नई पहचान देने वाली है देश में वेहिकल पॉपिलेशन के मोडरनाजेशन को अनफिट वेहिकल्स को एक साइंटिफिक मेनर में सडकों से हटाने में ये पॉलिसी बहुत बड़ी भूमी का निभाएगी देश के करीब करीब हर नागरिक, हर इंडस्ट्री, हर क्षेत्र पर इससे सकारात्मग परिवर्तन आएगा साथियों आप सभी जानते हैं कि देश की अर्थेववस्ता के लिए मोबिलिटी कितना बड़ा फेक्टर है मोबिलिटी में आई आधुनिक्ता ट्रावेल और ट्रांस्पोर्टेशन का बोज तो कम करती है आर्थिक विकास के लिए भी मददगार साबित होती है 21 सदी का भारत क्लीन, कंजेशन फ्री और कडिविनियन मोबिलिटी का लक्ष लेकर चले ये आज समय की मांग है नई स्क्रेपिंग पॉलिसी वेश्ट वेल्थ कचरे से कंचन के अभ्यान की सर्कुलर एकानामी की एक एहम कड़ी है ये पॉलिसी देश के शहरों से प्रदूशन कम करने और परियावरन की सुरक्षा के साथ तेज विकास के हमारी कमिट्मेंट को भी दर्शाती है रियूच, रिसाइकल और रिकवरी के सिद्धान पर चलते हुए ये पॉलिसी ओटो सेक्टर में मेटल सेक्टर में देश की आत्मनिर्भरता को भी नई उरजा देगी इतना ही नहीं ये पॉलिसी देश में दस हजार करोड रुपे से अधिक का नया निवेस लाएगी और हजारों रोजगार का निर्मार करेगी साथियो आज जो प्रोग्राम हमने लॉंच किया है उसकी टाइमिंग अपने आप में बहुत विशेश है हम आजादी के 75 वर्ष में प्रवेश करने वाले हैं यहां से देश के लिए अगले 25 वर्ष बहुत महत्वपून है इन आने वाले 25 साल में हमारे कामकाज के तरीका हमारे रोजमरा के जीवन हमारे व्यापार कारोबार में अनेक अनेक परिवर्तन होने वाले हैं होंगे ही जिस तरव टेकनोलोजी बदल रही है हमारी लाइफस्टाइल हो या फिर हमारी एकॉनमी दोनों में बहुत बदलाव होगा इस परिवर्तन के बीच हमारे परियावरन हमारी जमीन हमारे संसादन हमारे रौ मट्रियल इन सभी की रक्षा भी उतनी ही जरूरी है टेकनोलोजी को ड्राइव करने वाले रेर अर्थ मेटल्स जो आज ही रेर है लेकिन जो मेटल आज उपलब्द है वो भी कब रेर हो जाएंगे यह कहना मुश्किल है बविश्च में हम टेकनोलोजी और इनोवेशन पर तो काम कर सकते हैं लेकिन जो दर्ती माता से हमें संपदा मिलती है वो हमारे हाथ में नहीं है इसलिए आज एक तरफ भारत डीप ओशन मिशन के माध्यम से नई संभावनाओं को तलास रहा है तो वही सरकुलर एकानामी को भी पोटसाहित कर रहा है कोशिज यह है कि विकास को हम सस्टेनेबल बनाए एन्वार्मेंट फ्रेंडली बनाए क्लाइमेट चेंज की चुनवतियां हम आए दिन अनुभाव कर रहे हैं इसलिए भारत को अपने हित में अपने नागरीकों के हित में बड़े कदम उठाने जरूरी है इसी सोच के साथ बीते सानों में एनर्जी सेक्टर में अभूत्पुर्व काम हुआ है सोलार और विंग पावर हो या फिर बायो फ्यूल आज भारत दुनिया में अग्रणी देशों में शामिल हो रहा है वेश्ट वेल्ट का एक बहुत बड़ा भियान चलाया जा रहा है इसको स्वच्छता से भी जोड़ा गया है और आत्मन निर्वरता से भी जोड़ा गया है बल्कि आजकां तो हम सडकों के निर्माण में वेश्ट का बड़ी मात्रा में उप्योग कर रहे हैं सरकारी बिल्डिंग गरीबों के लिए घर के निर्माण में भी री साइक्लिंग को प्रुसाहित किया जा रहा है साथियों ऐसे ही अनेक प्रयासों में आज आटोमेबिल सेक्टर का नाम भी जूड़ गया है इस पॉलिसी से सामान्य परिवारों को हर प्रकार से बहुत लाब होगा सबसे पहला लाब तो यह होगा कि पुरानी गाड़ी को स्क्रेप करने पर एक सर्टिफिकेट मिलेगा यह सर्टिफिकेट जिसके पास होगा उसे नई गाड़ी की खरीद पर रेजिस्ट्रेशन के लिए कोई पैसान नहीं देना होगा इसके साथ ही उसे रोड टेक्स में भी कुछ छुट दी जाएगी दूसरा लाब यह होगा कि पुरानी गाड़ी की मेंटेनन्स कोस्ट, रिपेर कोस्ट, फ्यूवल एपिजन्सी इसमें भी बचचत होगी दीसरा लाब सीधा जीवन से जुड़ा है पुरानी गाड़िया, पुरानी टेक्नलोजी की कारण, रोड एक्सिडेन का खत्रा बहुत अधिक रहता है उससे मुक्ति मिलेगी चौथा, इससे हमारे स्वास्त पर, प्रदूशन के कारण जो असर पड़ता है, उसमें भी कमी आएगी और सबसे बड़ी बात ये है, कि इस पॉलिसी के तहट, गाड़ी सिर्फ उसकी एज देखकर ही स्क्रेप नहीं की जाएगी गाड़ियों का बैज्ञानिक तरीके से, और्थोराइज, आटोमेटेड, टेस्टिंग सेंटर्स पर फिटनेस टेस्ट होगा अगर गाड़ी अनफिट होगी, तो वैज्ञानिक तरीके से स्क्रेप किया जाएगा इसके लिए देश भर में जो रजिस्टर्ड वेहिकल स्क्रेपिंग फसिलिटी बनाई जाएगी वो टेक्नलोजी डिवन हो, ट्रांस्परेंट हो, ये भी सुनिशित किया जाएगा साथियों, फॉर्मल स्क्रेपिंग पर क्या लाब होता है, गुजरात ने तो उसे साक्षात अनुभव किया है और अभी नितिन जी ने भी इसका वरणन किया गुजरात के अलंग को सिप रिसैक्लिंग हब के रुप में जाना जाता है अलंग दुनिया की सिप रिसैक्लिंग इनश्टी में अपनी हिस्सेदारी तेजी से बढ़ा रहा है सिप रिसैक्लिंग के इस इनफर्स्ट्रेठर ने यहां रोजगार के हजारों नए अफसर तयार किये हैं इस पूरे ख्षेत्र में इंफरस्ट्रक्टर भी है और कुशल, स्कील, मैन पावर भी है ऐसे में जहां जो के बाद गाड़ियों की स्क्रेपिंग का भी ये बहुत बड़ा हब बन सकता है साथियों स्क्रेपिंग पॉलिसी से पुरे देश में स्क्रेप से जुड़े सेक्टर को नई उर्जा मिलेगी नई सुरक्षा मिलेगी विशेश रुप से स्क्रेपिंग से जुड़े जो हमारे कामगार है जो छोटे कारोबारी हैं उनके जीवन में बहुत बड़ा बड़लाव आएगा इससे कामगारों को सुरक्षित माहोल मिलेगा संगडित छेत्र के दुसरे करबचारियों जैसे लाब भी उनको मिल पाएंगे इतना ही नहीं स्क्रेप का काम करने वाले छोटे कारोबारी है ऑथोराइज क्रेपिंग सेंटर्स के लिए कलेक्षन एजन्स का काम भी कर सकते हैं साथ्यों इस प्रोग्राम से ओटो और मेटल इंडस्ट्री को बहुत बड़ा बुस्ट मिलेगा बीते साली हमें लगभक 23,000 करोड रुपिय का 23,000 करोड रुपिय का स्क्रेप स्टील इंपोर्ट करना पड़ा है क्योंकि भारत में जो अभी तक स्क्रेपिंग होती है वो प्रोड़क्टिव नहीं है एनर्जी रीकवरी ना के बराबर है हाई स्ट्रेंथ स्टील एलोईज की पूरी वैल्यू नहीं निकल पाती और जो किम्ती मेटल है उनकी रीकवरी भी नहीं हो पाती अब जब एक साइन्टिफिक टेक्नलोजी आधारी स्क्रेपिंग होगी तो हम रेर अर्थ मेटल्स को भी रीकवर कर पाएंगे साथियों आत्मा निर्भर भारत को गति देने के लिए भारत में इंडूस्ट्री को सस्टेनेबल और प्रोडक्टिव बनाने के लिए निरंतर कदम उठाए जा रहे हैं हमारी ये पूरी कोशित है कि आटो मैनिफेक्टरिंग से जुड़ी वेल्यू चेन के लिए जितना संभव हो उतना कम हमें इंपोर्ट पर निर्भर रहना पड़े लेकिन इसमें इंडूस्ट्री को भी थोड़े एक्स्ट्रा एफर्स की ज़रुरत है आने वाले पचीज साल के लिए आपके पनाज भी आत्म निर्भर भारत का एक्सपस्ट रोड़ मैप होना चाहिए देशब, प्लीन, कंजेशन फ्री और कंविनिन्ट मोबिलिटी की तरफ बढ़ रहा है इसलिए पुरानी एप्रोच और पुरानी प्रक्टिसिस को बदलना ही होगा आज भारत सेप्टी और क्वालिटी के हिसाब से ग्लोबल स्टांडर्स अपने नागरिकों को देने के लिए प्रतिवत है बी एस फोर से बी एस सिक्स की तरफ सीधे ट्रांजीशन के पीछे यही सोच है साथियों देश में ग्रीन और क्लीन मोबिलिटी के लिए सरकार रिसर्च से लेकर इंफरस्ट्रक्टर तक हर्स तरफ पर व्यापक काम कर रही है इथेनौल हो, हाइड्रोजन फ्यूल हो या फिर इलेक्ट्रिक मोबिलिटी सरकार के इन प्राफिक्ताओं के साथ इंडुस्ट्री की सक्रिय भागिदारी बहुत जरूरी है आर एंडी से लेकर इंफरास्ट्रक्टर तक इंडुस्ट्री को अपनी हिस्तेदारी बढ़ानी होगी इसके लिए जो भी मदद आपको चाहिए वो सरकार देने के लिए तैयार है यहां से हमें अपनी पार्टर्शिप को नए लेवल पर ले जाना है मुझे विश्वात हैं कि यह नया प्रोग्राम देश वास्यों में भी और आटो सेक्टर में भी एक नई उर्जा भरेगा नई गति लाएगा और नए विश्वात का संचार भी करेगा आज के इस महत्वपुण अवसर को मैं नहीं मानता हूँ कि उद्ध्योग जगत के लोग जाने देंगे मैं नहीं मानता हूँ कि पुरानी गाड़ियों को डोने वाले लोग इस अवसर को जाने देंगे यह अपने आप में एक बहुत बड़ा परिवर्तन का विश्वास लेकर के आई हुई यह व्यवस्ता है आज गुजरात में इस कारकम को लौंज किया गया है इस पॉलिसी को लौंज किया गया है और गुजरात का तो वैसे भी और हमारे देश में भी सरकुलर एकौमिक शब्दब नए आया होगा लेकिन हम लोग तो जानते हैं कि अगर कपड़े पुराने होते हैं तो हमारे घरों में दादी मा उसमें से ओड़ने के लिए रजाई बना देती है फिर रजाई भी पुरी हो जाती है पुरानी हो जाती है तो उसको भी फार थोड़ करके कच्रा पोता के लिए उसका और इकोनमिक क्या कहते हैं, वो भारत के जीवन में नहीं नहीं हैं, हमें बस वैज्ञानिक तरीके से इसको आगे बढ़ाना है, और वैज्ञानिक तरीके से आगे बढ़ाएंगे, तो बुझे विश्वास हैं कि कच्रे में से कंचन बनाने के इस अभियान में हर कोई सरीक और हम भी और नई नई चीजें आविश्कार करने की दिशा में सफल होंगे, मैं फिर एक बार आप सब को बहुत बहुत शुब कामना ही देता हूं, बहुत बहुत धन्यवाद.